प्रभास के फिल्म कल्व की 28,90 एडी बॉक्स आफिस पर धमाल मचा रही है वह उमीद से जादा अच्छा परफॉर्म कर रही है फिल्म को रिलीज करने से पहले से ही दर्शकों का प्यार मिलना शुरू हो गया था और इसी के साथ या साइंस फाइब फिल्म हर दिन को अपने कैस रेजिस्टर में कई करोण का कलेक्शन दर्श कर रही है बगादी के फिर्म को रिलीस करते हुए अभी एक हफता भी नहीं हुआ है और लगभग आदी से ज़ादा लागत वसून चुकी है हाना के बेकेन पर बॉक्स आफिस पर तबाही मचाने वाली कल की 28.90 AD की कमाई में अब विक डेज में गिरावर्त भी दर्श की जा रही है प्रभास दिपिका पादुकोन अमिता बच्चन और कमल हासन की जोडी ने दर्श को को पागल कर दिया है नतिस्तन थेटर से दर्श को की भीड में खचा खच भरे वे नजर आ रहे हैं इस फिर्म ने महा बमफर आपनिंग भी की थी और तब से कल की 28.98 AD Box Office पर राज कर रही है साथ ही हर दिन नए रिकॉर्ड भी अपने नाम कर रही है कल की 28.98 AD की कमाई बात करें तो इस फिल्म में रिलीज के पहले दिन 95.3 करोड से खाता खोला था दूसरे दिन फिल्म ने 69.3 करोड रुपे कमाई तीसरे दिन इस फिल्म का कलेक्शन 66.2 करोड रुपे रहा वहीं चौते दिन फिल्म में 28.2 करोड रुपे का कारोबार किया इसके बाद पांचवे दिन फिल्म की कमाई 34.15 करोड रुपे रही वहीं अब कल की 28-98 AD की रिलीज के छटवे दिन की कमाई की शुरुवात आकड़े में भी आ गए है शेकनिल की अभी ट्रेन रिपोर्ट के मताबिक कल की 28-98 AD ने रिलीज के छट़े दिन याने पहले मंगलवाग को 27.85 करूर की कमाई की है जिसमें तेलगू में फिल्म ने 11.2 करूर, तमील ने 1.2 करूर, हिंदी में 14 करूर, कंणर में 0.25 करूर और मलियालम में 1.2 करूर का कलेक्शन किया था इसी के साथ कल की 28-98 AD का छटवे दिनों का कुल कलेक्शन 371 करूर रुपे हो गया है जिसमें फिल्म ने तेलगू में 6 दिनों में 193.2 करूर का कलेक्शन किया है, तमील में फिल्म की अब तक की कमाई 21 करूर की रही है जबकि हिंदी में कल की 28-98 AD के 6 दिनों का कुल कलेक्शन 142 करूर रुपे रहा वही कंदर्वे फिल्मों ने 2.4 कड़ों की कमाई की और मल्यालम में कल की 98.90 का 6 दिनों का कुल कलेक्शन 12.4 कड़ों रुपे रहा